ब्रह्म अस्त्र ते ही मारा, कपि कीन्हा विचार। ब्रह्म अस्त्र ते ही मारा, कपि कीन्हा विचार। जो ना मानहु ब्रह्म अस्त्र, महिमा मिटे अपार। फिर से सुनिए मित्रों, ब्रह्म अस्त्र ते ही मारा, ये रामायण का युद्ध चल रहा है और सामने खड़े हैं हनुमान और मेघनाथ। मेघनाथ माता चामुंडा के श्रेष्ठ भक्त थे और उनकी भक्ति अखंड थी, अविनाशी थे वो। उन्होंने हनुमान को ब्रह्म अस्त्र मारा। तो चौपाई बनी, ब्रह्म अस्त्र ते ही मारा, कपि कीन्हा विचार। तो ब्रह्म अस्त्र आते हुए देखकर महाबली हनुमान एक विचार करते हैं, ब्रह्म अस्त्र ते ही मारा, कपि कीन्हा विचार। और फिर वो सोचते हैं कि अगर मैं इसे नहीं मानूं, क्योंकि क्योंकि हनुमान जी को ब्रह्मा का आशीर्वाद था कि उसे ब्रह्म, कि उन्हें कभी भी ब्रह्म शक्ति नहीं लगेगी। तो उन्होंने विचार किया दोबारा कि जो ना माना हूँ ब्रह्म अस्त्र, महिमा मिटे अपार। यदि मैं इस ब्रह्म अस्त्र को ना मानूं तो ये मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। लेकिन उन्होंने बोला कि इसकी महिमा ही मिट जाएगी, क्योंकि प्रासंगिक रूप से भगवान ब्रह्मा की शक्ति तो अमोघ है, इसलिए उन्होंने अपने आप को बंधवा लिया नागपाश में। तो चौपाई एक बार फिर से पढ़ता हूँ, बहुत दिव्य चौपाई है, ध्यान करें। रामायण का रण है और युद्ध चल रहा है मेघनाथ और हनुमान जी के बीच में। ब्रह्म अस्त्र ते ही मारा, कपि कीन्हा विचार, जो न मानहु ब्रह्म अस्त्र, महिमा मिटे अपार। सियावर रामचंद्र भगवान की जय हो। अब सबसे बड़ा अस्त्र ब्रह्मास्त्र बोला गया है मित्रों। आज हम अपने इस वीडियो में जानेंगे कि हम शब्दों के द्वारा भी ब्रह्मास्त्र चलाते हैं, कैसे चलते हैं। और आज का वीडियो मैं खास बना रहा हूँ गाली बकने वाले लोगों को, जो बात बात में, हर सेंटेंस में, हर वाक्य में, हर अनुच्छेद में एक ना एक गाली लगा देते हैं। कुछ हमारे नॉर्थ इंडियन भारत के लोग हैं, मैं उनके लिए भी ये वीडियो को डेडिकेट कर रहा हूँ, क्योंकि आप सभी लोग खूब गाली बकते हैं। अब शब्द कहते हैं, जो शब्द ब्रह्मा है और जो ब्रह्म अस्त्र है, आपको एक गिलास पानी चाहिए। उदाहरण समझिए, श्री राधा रानी श्री विहारिणी व्यवस्था देवें, ओम क्लीम कृष्णाय नमः। आपको एक लोटा जल पीने को चाहिए, आप किसी से मांगेंगे, शब्द है, तो जब तक आप शब्द की उत्पत्ति नहीं करेंगे तो संसाधन नहीं मिलेंगे। पाठशाला में विद्या कैसे मिलेगी? शब्दों के द्वारा। और बुद्धि कैसे आएगी? शब्दों के द्वारा। विवेक कैसे हासिल होगा? शब्दों के द्वारा। अब कुछ लोग गालियां बकते हैं हर सेंटेंस में, मैं ये वीडियो उन्हीं को डेडिकेट करना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि शब्दों की की क्षमताओं को आप जानेंगे और भारत के लोग इस अपनी आदत को सुधारेंगे। तो आज का विषय है खास गाली बकने वाले लोग। अब जो लोग बात बात में गाली बकते हैं तो उनके साथ क्या होता है, ये वास्तविक चैलेंज चिन्ह है जो मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ इस वीडियो में। और मैं आपसे निवेदन करूँगा कि इस वीडियो को अंत तक देखिए, आपको समझ में आएगा कि आप ज्योतिष का क्या नुकसान कर रहे हैं अपने लिए। आप कुल दीपक हो सकते हैं अपने परिवार के लिए, लेकिन उसी कुल दीपक से आप अपने घर को आग लगा रहे हैं। प्रस्तुत करता हूँ श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। गाली बकने वाले लोग, गाली बकने वाले जो लोग होते हैं, आप उनके गुरु के पर्वत को देखें। तो जो लोग गाली बकते हैं, क्योंकि वो एक शब्द शक्ति का, एक ब्रह्म शक्ति का गलत उपयोग करते हैं, जैसे मेघनाद ने किया था और हनुमान जी के ऊपर ब्रह्मास्त्र चला दिया, ये हुआ ब्रह्म शक्ति का गलत इस्तेमाल। उसी प्रकार अपशब्द भी जो है वो ब्रह्म शक्ति का गलत इस्तेमाल होता है मित्रों। ज्योतिष में बहुत कठिन लेकिन बड़ी सरल चीज़ है, ये एक माया है। तो जो गाली बकता है उसके साथ क्या होता है, उसकी मुट्ठी आप खोल के देखिएगा, उसके जो गुरु हैं यहाँ पे गड्ढा हो जाएगा और गुरु इस तरफ शिफ्ट हो जाएंगे। तो उनका जो केंद्रित भाव है गुरु का, वो आपको कभी बीच में नहीं मिलेगा। गुरु का पर्वत बीच में नहीं, ये इस तरफ शिफ्ट हो जाएगा और कैसा बन जाएगा, ये यहाँ पे आ जाएगा। अब यहाँ वाला जो पोर्शन बचेगा इसके किसी भी व्यक्ति के, तो ये दब जाएगा और इस पर कुछ गंदे साइन बन जाएंगे, कुछ क्रॉस बन जाएगा, कुछ मोटी लकीर खिंच जाएगी। जो लोग वर्षों से गाली बक रहे हैं उनका हाथ खोल के देख लीजिए, जिनको आदत है। तो जो गाली बकते हैं वो लोग क्या का क्या होता है, गुरु का पर्वत ख़त्म हो जाता है। तो गुरु का पर्वत जब ख़त्म होता है तो उसके साथ क्या-क्या होता है, तो जो लोग गाली बकते हैं तो उनका शुक्र भी ख़त्म हो जाता है, क्योंकि गुरु सबसे पहले शुक्र को प्रभावित कर देते हैं। और हेल्थ और वेल्थ के कारक हैं गुरु, सबसे प्रमुख हेल्थ, वेल्थ और धर्म। तो आपको उन तीनों चीज़ों में धर्म से मुख मोड़ देते हैं। धर्म में आप काम चलाने काम चलाने लायक सेवा करते हैं और इसके अलावा आपसे ज़्यादा होता नहीं है। हेल्थ ख़राब हो जाती है और आपके फाइनेंशियल विषमताएं फंस जाती है। तो कैसा होगा, जब गुरु ख़राब होगा तो आपका ये ट्रायंगल जो यहाँ मनी का ट्रायंगल है, आप इसे देखिए खुल जाएगा या नष्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले नष्ट कहाँ से होगा, ये नष्ट होगा, ये वाली जो बुध की लाइन है, जैसे लाइन तो बनी रहेगी लेकिन ये वाली लाइन ख़त्म हो जाएगी। तो जो बुद्धि की लाइन है, सबसे पहले अपशब्द गाली बकने वाले लोग अपनी बुद्धि, अपना बिजनेस को डुबो देते हैं। तो बुध की लाइन, क्योंकि बुध उस व्यक्ति के साथ कभी नहीं रहते हैं मित्रों, बुध यहाँ बैठते हैं, शुभ लाभ के देवता हैं और सब कुछ हमको प्रायोजन जो हमारे बाहर चलते रहते हैं, हमारी फाइनेंशियल, प्रोफेशनल एथिक्स और हमारे जो एक्टिविटी, उस सब का बट्टा लगा देते हैं। तो गुरु खराब हो जाता है सबसे पहले, यहाँ से गुरु खराब होता है गाली बकने वालों का। आप देख लेना, ये वाला ये वाला पोर्शन आप देखना गाली बकने वालों का, तो ये ख़त्म हो जाता है, ये दब जाता है, गुरु इस तरफ शिफ्ट हो जाते हैं और यहाँ पे गंदे साइन बन जाते हैं। शुक्र खराब हो जाता है तो घर का सुख ऐसे लोगों को नहीं मिलता, कुछ ना कुछ उनके सदस्य नशा पत्ता करते मिलेंगे या बर्बाद होते हुए मिलेंगे। वो वो व्यक्ति जितना भी प्रयत्न करता है उसका घर कभी सुखी नहीं रह पाता, क्योंकि शुक्र खराब हो जाते हैं। इस तरीके की लाइनें दौड़ जाती हैं, आड़ी लाइनें, और या जाल बन जाता है। तो जाल भी आपको जो लोग वर्षों से गाली बक रहे हैं तो शुक्र पर्वत पर आपको जाल मिलता है, मनी का ट्रायंगल नष्ट हो जाता है। और जो उनकी लक लाइन होती है वो तो खैर जाती ही जाती है। खैर मैं अभी खास दो बातें करूंगा, उनका मनी का ट्रायंगल नष्ट हो जाता है और घर का सुख खत्म हो जाता है। तो हेल्थ और वेल्थ पे खास इफेक्ट पड़ता है। अब आपको तो मैंने वेल्थ का बता दिया, अब हेल्थ का क्या है। जैसे ही गुरु खराब होते हैं, जब गुरु एक नई पिक्चर को मैं ले लेता हूँ, उससे आपको एक व्यवस्था को मैं बना के बताऊँगा। श्री राधा रानी श्री विहारिणी व्यवस्था देवें ओम क्लीम कृष्णाय नमः। जब गुरु का पर्वत इस तरफ शिफ्ट हो जाता है गाली बकने वालों का, तो उनके शनि पर्वत बीच में से डिप्रेशन आ जाता है। तो आप हमेशा देखेंगे जो गाली बकता उसका उनके शनि के पर्वत नीचे बीचों बीच में से दब जाते हैं। ये उनकी हेल्थ, इनकी वेल्थ का नुकसान करते हैं। तो कितनी वेल्थ का नुकसान करेंगे आप? ये बार बार मैं बोलता हूँ कि आप करेंसी को शनि भगवान मत समझिए, या आपके घर में जो रुपया पैसा रखा है, जो आपके घर के आपके शरीर के अंदर संसाधन है, उसके भी अधिष्ठात्री जो शक्तियां हैं वो भगवान शनि के पास है। तो शनि भगवान आपकी संपदा आपके शरीर में अवयवों की कमी करेंगे। ब्लड के कारक भी है, क्योंकि उसमें हीमोग्लोबिन दौड़ता है जिसमें अयस्क यानी कि लौह तत्व होते हैं, तो उन लौह तत्वों में वो कमी कर देंगे। तो सबसे पहले व्यक्ति का क्या जाएगा, जब वो व्यक्ति 50 साल का हो रहा होगा, 40-50 के आसपास का, जो ज़्यादा गाली बकता है, उसके साथ शनि भगवान क्या करेंगे, उसके ब्लड में विकार डाल देंगे। तो ब्लड में विकार डालते ही लोहा की जो संपत्ति है, लोहा की जो संपत्ति है वो इफेक्ट हो जाएगी और उस व्यक्ति की किडनी या ब्रेन, किडनी या ब्रेन ये ख़त्म हो जाता है। तो ये या तो शनि भगवान क्या करेंगे, किडनी और ब्रेन में टेंशन कर देंगे। 40 जो लोग ज़्यादा गाली बकते हैं उस बारे में हम एक व्यवस्था के रूप में ये मैं वीडियो बना रहा हूँ, जानेंगे और अपने जीवन को आप सुधारेंगे। जो गाली बकने वाले लोग हैं, जब शनि खराब हो जाएंगे तो आपकी जो शारीरिक संपत्ति उसमें से किडनी और ब्रेन का खात्मा करेंगे, क्योंकि ये क्योंकि ब्लड जैसे ही कम हुआ हीमोग्लोबिन, तो ये ये दोनों सबसे पहले इफेक्ट होते हैं। आपको मालूम होना चाहिए कि किडनी और ब्रेन एक औसत गति से ज़्यादा फास्ट चलते हैं हमारे बॉडी में। उन पे उनका जो कार्य निश्चित किया गया है, आप जानेंगे कि किडनी में ब्लड प्रेशर सबसे ज़्यादा किस अंग में मिलता है, तभी तो फिल्टर होता है। और ब्रेन में, क्योंकि हमारे ब्रेन में विचार आते हैं, तो ब्रेन और किडनी का सत्यानाश होके रहेगा। ओल्ड एज में क्या होता है कि ऐसा व्यक्ति जो ज़्यादा गाली बकता है वो बिस्तर पे पड़ जाता है, और बिस्तर पे जब वो पड़ जाता है तब उससे ज़्यादा वो गाली बकने लगता है जितनी वो उसके पहले पड़ता था, बकता था, उससे ज़्यादा वो गाली बकने लगता है। उसकी बुद्धि खराब हो जाती है, उसकी मृत्यु दर्द के रूप में होती है, बहुत लंबे वो बिस्तर पे पड़ा रहता है। मित्रों, ये चैलेंज नहीं है, ये ज्ञान है अमृत, इसे आप पी जाइए, आप ध्यान करिए, आप कुछ लोगों का ध्यान करिए जो लोग ज़्यादा गाली बकते थे और आज इस दुनिया में उनका अंत कैसे हुआ। आप अपने परिवार, अपने बंधु बांधवों, उन लोगों में से कुछ लोगों की छवि को ध्यान करें। ये एक व्यवस्था दे रहा हूँ मैं कि उनका गुरु खराब होगा और उसके बाद पहले उस उनका शुक्र खराब होगा और मनी का ट्रायंगल नीचे से जो बुद्धि वाला लाइन है वो ख़त्म हो जाएगी, पैसा आएगा भी तो भी खर्चा हो जाएगा और शरीर में ब्रेन और किडनी इफेक्ट होगी। आखिरी आखिरी स्टेज में 50-60 के बाद वो बिस्तर पे ज़्यादा रहेंगे और आखिरी में जब उनकी मुक्ति होगी तो एक दर्द के रूप में होगी और काफ़ी तड़प होगी। उसके बाद वो इस धरती से जाएंगे गाली बकने वाले लोग, क्योंकि वो ब्रह्म शक्ति का गलत इस्तेमाल करते हैं। यही ज्योतिष, यही जीवन और यही हमारा अस्तित्व। एक बार मैं फिर से बोलना चाहूँगा, आरंभ में जो मैंने चौपाई बोली, ब्रह्मास्त्र ते ही मारा कपि की न विचार, जो ना मानहूँ ब्रह्म अस्त्र महिमा मिटे अपार। और उस ब्रह्म शक्ति के गलत इस्तेमाल को, को भी हनुमान ने अपने ऊपर ले लिया। और जिसने वो ब्रह्म शक्ति छोड़ी थी वो व्यक्ति अविनाशी होने के बावजूद रण क्षेत्र में भगवान लक्ष्मण के द्वारा मारा गया। शक्तिशाली इतना था कि उन्होंने भगवान लक्ष्मण को भी मूर्छित कर दिया, लेकिन जो गलत इस्तेमाल किया उससे उसकी भी गर्दन कट गई। मित्रों, अब शब्द हमारे कंठ से निकलते हैं और एक धार के रूप में निकलते। केतु, खराब केतु यही चाहते हैं कि आप गाली बको और आपका गला कट जाए और आपको मुक्ति ना मिले। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब मित्रों ज़रूर कर दीजिए और घंटे का बटन दबा दीजिए। यह व्यवस्था आप सभी को पसंद आई होगी। श्री राधा रानी श्री विहारिणी व्यवस्था देवे ओम क्लीम कृष्णाय नमः, श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम, ओम ब्रह्म बृहस्पते।